Hello everyone and welcome to IFAS, मैं हूँ स्वाती और डियर सूरेंट्स मैं आपके लिए एक और वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि नई ओपनिंग्स निकली है प्रोजेक्ट असोशियेट की सेंटर फॉर दियाने फिंगर प्रिंटिंग और डाइगनॉस्टिक्स यहां आपने बिलकुल सही सुना, CDFD Institute में नई ओपनिंग्स निकली है प्रोजेक्ट असोशियेट के लिए तो उसकी सारी डीटेल्स आपको इस वीडियो में मिलेगी तो मेरे साथ लास्तक इस वीडियो में बने रहिए और कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन प है प्रोजेक्ट असोशियेट के लिए आपके पास किको नंबर ऑफ ओपनिंग्स हैं ओनली वान ओनली वान नंबर ऑफ पोस्ट और विच विल बी सेलेक्टेट थू वाकिन इंट्रिव्यू तो यहां पर लिखा है CDFD इन्वाइट्स अप्लिकेशन फॉम इंडियन नाशन जैनो मिक्स अरुलेंस फॉर सार्स पोवि 2 इन इंडिया इंडिया सार्स कोवि 2 जैनो मिक्स कंसोटियम इन सै फोजी ठीक्ष है तो यह आपका पूंग्रवा प्रोजेक्ट हो जाता है इसकी लिए एज लेमिट थर्टी फाइव एयर्स हैं यानिकि अगर आप थर्टी फा तो आपको मिलेगा परमन, अलग से HRA भी मिलेगा, नेक्स देखिए essential qualification, उसमें दो criteria है, पहला है कि आपके पास MSC डिग्री होनी चाहिए and second is minimum two years research experience in life science after MSC, Please note this, जो experience है वो आपकी MSC के बाद का हो, वो भी two year experience, desirable qualification देखिए क्या है, first is experience in RNA extraction, real time PCR, ठीक है, second is experience of work in molecular biology laboratory, याने कि ये दोनों में से अगर आपने किसी पे भी थोड़ा भी बहुत experience लिया है, तो आपको prefer किया जाएगा, ये आपके लिए add-on benefit हो जाता है, Let's देखिए nature of duty, पे लिखा हुआ है, candidate will be expected to work in SARS-CoV-2 analysis laboratory involving work related to RNA extraction from virus, real time PCR and result analysis, ठीक है, तो आपको ये laboratory में work करना पड़ेगा, where SARS-CoV-2 will be studied, और पूरा experience में RNA extraction included होगा, Real-time PCR and result analysis student है, Next देखिए जो आपकी documents required है, पहला तो है identity proof, यानि कि आप आधार card, election card, pen card, इन तिनों में से कोई भी एक ले जा सकते हैं, Second is date of birth और proof of age certificate, यानि कि आपके पास ऐसा कोई document हो, जिससे आपकी date of birth verify हो रही हो, Third देखिए educational qualification, यानि सब आपके जितने भी mark sheets है और certificates है, वो सब भी required है, Fourth देखिए experience certificate, यानि कि आपने जहां भी काम किया है, वहां से आपको एक certificate मिला हुआ होना चाहिए, Next is disability certificate, अगर आप इस category में आते हैं, तो आपको वो certificate भी चाहिए, Six is certificates for reservation, यानि कि अगर आप reserved category में आते हैं, आपका card certificate लगेगा, Next देखिए selection procedure, पर लिखा हुआ है interested candidates are required to appear for the walk-in interview, यानि कि आपको directly walk-in interview के लिए invite किया जा रहा है, and where is the address, तो देखिए address मैं पढ़ दे रही हूँ, CDFD Inner Ring Road, उपल हैदराबाद 500-039 for the position of project associates to, Please note down the address, I will repeat it again, The address is CDFD Inner Ring Road, उपल हैदराबाद, आपको इस location पर पहुचना है, कब पहुचना है, date and time देखिए, 29th April at 10 a.m. यानि कि 29th April को सुबह 10 बजए आपका walk-in interview scheduled है, देखिए, अगर आप पूरा application पढ़ना चाहते हैं, तो ये website पर www.cdfd.org.in पर आपको notification मिल जाएगा, आप ये link को copy-paste Google पर डालेंगे, तो आप application पढ़ सकते हैं, ठीक है? तो dear students, इस वीडियो में इतना ही ऐसे ही informative वीडियो देखने के लिए देखते रही हमारे YouTube चैनल, और अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है, तो उसे subscribe कीजे, और इस वीडियो को like जरूर करें, और ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे, तो हमारे चैनल को subscribe करना ना भूले, thank you so much.